Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम देते हैं 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन। और जब 100% कहा जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि दो चैप्टर्स के बाद आपसे किसी भी तरीके का सब्सक्रिप्शन मांगा जाएगा। यहाँ पर Hindi medium, English medium, state board, CBSE, कुछ राइटर्स के बुक का सॉल्यूशन एंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जैसे एनटीएससी, ओलंपियाड, इन सभी की प्रिपरेशन करवाई जाती है। पूरे चैप्टर्स को पढ़ाया जाता है, एग्जाम प्रिपरेशन, रिवीजन सब कुछ यहाँ होता है 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको बिल्कुल कोई भी किसी भी तरीके का पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। तो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 6 का Science सब्जेक्ट। हम class 6 के Science की स्टार्टिंग करें उससे पहले ज़रूरी है कि आपको आप ही की क्लास के बाकी टीचर से भी मैं अगेन इंट्रोड्यूस करा दूं, जिनमें से कुछ आपको सोशल, इंग्लिश, हिंदी पढ़ाते हैं। इनका साथ होगा तभी तो हम होंगे कामयाब हमारे आने वाले एग्जाम्स में। तो आप Science के वीडियोस तो देखिए, साथ ही साथ इन सभी सब्जेक्ट टीचर्स के वीडियो को भी ज़रूर फॉलो करें। तो चलिए आज से इस वीडियो से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा नेक्स्ट चैप्टर, जो कि है chapter number 7, getting to know plants. किसके बारे में पढ़ने वाले हैं हम? प्लांट्स के बारे में। वेल, अगर हम किसी ऐसी जगह पर होते हैं जहां पर आसपास बिल्कुल भी प्लांट्स नहीं है, ट्रीज नहीं है, ठीक है, तो हमें एक दिन ठीक लगेगा, लेकिन दूसरे तीसरे दिन से हमें कुछ अच्छा सा फील नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि आप शहरों में रहते हैं, आप सिटीज़ में रहते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर कम पेड़ पौधे देखने को मिलते हैं। लेकिन जैसे ही आप विलेज में जाते हैं या फिर किसी ऐसी जगह घूमने जाते हैं जहां बहुत सारे हरे भरे पेड़ पौधे हैं, प्लांट्स हैं, तो आपका एक अलग ही मूड हो जाता है और आपको बहुत अच्छा फील होता है। ठीक है, तो हम इन्हीं प्लांट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब आप सोचेंगे कि प्लांट के बारे में पढ़ना क्यों है, हम तो देख रहे हैं ना कि हमारे आसपास प्लांट्स हैं, हमें अच्छा लगता है, बस ये काफ़ी है। जी नहीं, आपको तो पता ही है कि हमारा ये जो पूरा नेचर है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है वो है हमारे प्लांट्स। प्लांट से ही बनते हैं ट्रीज, ओके, और ये जो ट्रीज हैं ये मिलकर के बनाते हैं फॉरेस्ट, जो कि हमारे लिए ग्रीन लंग्स का काम करते हैं। अब ग्रीन लंग्स क्या होता है तो भाई आपको पता होना चाहिए, पता भी होगा, हमने हमारे कुछ प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा हुआ है कि ये जो प्लांट है ये बेसिकली क्या करते हैं, सनलाइट से, सन की जो एनर्जी होती है, सन से जो लाइट मिलती है, उसकी हेल्प से अपना फूड बनाते हैं, जिस प्रोसेस को हम कहते हैं फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस। ठीक है, अब वो अपना खाना बनाते हैं, खुद को ग्रो करते हैं, तो हमें इससे क्या, तो भाई ये जब खाना बनाते हैं, फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस करते हैं, तो इस प्रोसेस में ये रिलीज करते हैं ऑक्सीजन। क्या रिलीज करते हैं? ऑक्सीजन। और एटमॉस्फेयर में अगर ऑक्सीजन प्रॉपर अमाउंट में है तभी ह्यूमंस, एनिमल्स ये सभी प्रॉपर तरीके से सर्वाइव कर पाते हैं। तो मतलब हम डायरेक्टली हमें ब्रीथ करने के लिए, हमारे रेस्पिरेशन के लिए प्लांट्स ज़रूरी हैं।
साथ ही साथ प्लांट्स जो है वो हमारी फूड रिक्वायरमेंट को भी पूरा करते हैं, ठीक है, जैसे क्रॉप्स होती हैं कई तरीके की, ठीक है, प्लांट्स होते हैं, बड़े बड़े ट्रीज होते हैं। अब आप देखिए कि प्लांट में भी कई वैरायटी हैं। पहले क्रॉप्स बोला मैंने, फिर क्या कहा, प्लांट्स बोले, फिर मैंने कहा ट्रीज, ठीक है। तो ये मतलब वैरायटी ऑफ ये जो प्लांट्स हैं ये सब मिलकर के हमें फूड देते हैं, हमें देते हैं, साथ ही साथ एनिमल्स को भी देते हैं। अब मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी, थोड़ा ध्यान से समझिएगा कि मैंने बताया था कि कुछ होते हैं हर्बेरियर्स, कुछ होते हैं कार्निवर्स और कुछ होते हैं ऑमनीवर्स, ठीक है। अब ये जो हर्बीवर्स होते हैं ये ऐसे एनिमल्स होते हैं या फिर ऐसी आ, सारी चीज़ें जो कि प्लांट पर डिपेंडेंट होते हैं, मतलब जो प्लांट को खाते हैं। और जो कार्निवर्स होते हैं वो एक ऐसे एनिमल की कैटेगरी में आते हैं जो कि उन एनिमल्स को खाते हैं जो या तो, मतलब जो कि कार्निवर भी हो सकते हैं और जो हर्बीवर्स भी हो सकते हैं। क्लियर है? तो मतलब कि प्लांट जो है वो इनडायरेक्टली हर तरीके के एनिमल के लिए ज़रूरी है। और ह्यूमंस ह्यूमंस अगेन किस पर डिपेंडेंट है? प्लांट पे और एनिमल्स पे, इसलिए वो ऑमनीवर्स होते हैं। क्लियर है? तो ये सब कुछ जो है ये डिपेंडेंट है हमारे प्लांट के ऊपर। हमारा पूरा अर्थ का बैलेंस जो है वो प्लांट पर ही डिपेंडेंट है। प्लांट जो है वो क्या क्या करते हैं? तो प्लांट भाई आपको सबसे पहले तो फूड प्रोवाइड करते हैं, आपको एयर प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, मतलब ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं। और प्लांट्स क्या करते हैं? और ये जो प्लांट है ये हमारे रेन के लिए भी मदद करते हैं, है ना। प्लांट क्या करते हैं भाई? ये प्लांट जो है हमारा प्रॉपर तरीके से रेन हो पाए उसमें भी इंपॉर्टेंट रोल रखते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमारे लिए जरूरी है, हमारी अर्थ पर हर चीज अच्छी तरीके से चल सके उसके लिए भी ये सब प्लांट हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमें इसीलिए इन प्लांट्स की स्टडी करना होती है ताकि हम क्या कर सकें, ताकि हम अलग-अलग तरीके के प्लांट्स के बारे में जान सकें और उनका यूज हम किस तरह से कर सकते हैं और उनको हम किस तरह से बचा सकते हैं और किस तरीके का प्लांट कहाँ पर लगेगा, ये सब कुछ हमें पता होना चाहिए। इसके लिए हम छोटी सी शुरुआत करते हैं प्लांट के बारे में जानने से, ठीक है। तो इस चैप्टर में जो कि है getting to know plants, इसमें हम जानेंगे हमारे इन्हीं नन्हे नन्हे प्लांट्स के बारे में कि ये प्लांट होता क्या है, इनके किस पार्ट को हम क्या कहते हैं। क्लियर है? सो, हम इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले तो मैं आपको ये डिस्कस कर दूं। तो हम पढ़ेंगे हर्ब्स क्या होती हैं, श्रब्स क्या होती हैं, ट्रीज क्या होती हैं। अब जैसे आप किसी जंगल में जाते हैं, फॉरेस्ट एरिया में घूमने के लिए जाते हैं, तो आप क्या देखते हो, आपको अलग-अलग टाइप के पेड़ पौधे दिखते हैं। जैसे कुछ बहुत ही छोटे रहते हैं, ठीक है, और कुछ थोड़े से आपकी हाइट के होते हैं, कुछ आपसे बड़े पेड़ होते हैं, ठीक है, और कुछ इतने बड़े होते हैं कि जिनको देखने के लिए आपको इस तरह से खड़े रहना पड़ता है। क्लियर है? तो मतलब अलग-अलग हाइट के अलग-अलग, अ, वैरायटी के आपको कई तरीके के प्लांट्स दिखते हैं। तो उनमें कि जैसे आप देखते होंगे ध्यान से तो किसी किसी का तो आपको बीज का स्टैम दिखता है, लेकिन कुछ कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनमें स्टैम्स नहीं दिखते। किसी किसी का जो स्टैम है वो काफ़ी चौड़ा होता है, बहुत वाइड होता है, लेकिन किसी किसी का एकदम थिन होता है। कुछ छोटे प्लांट होते हैं स्टेम के साथ, कुछ बिना स्टेम के साथ होते हैं, और कोई इतने लंबे लंबे प्लांट्स होते हैं, इतने लंबे लंबे ट्रीज होते हैं जिनका स्टेम तो काफ़ी पतला होता है लेकिन उनकी हाइट काफ़ी ज़्यादा होती है। तो किसको क्या कहते हैं ये हम इसमें पढ़ेंगे। हमने क्या किया हुआ है, इनको अलग-अलग नाम दे दिए हैं, ठीक है। उनकी हाइट के हिसाब से हमने सबको अलग-अलग नाम दिए हुए हैं, जैसे हर्ब्स, फिर श्रब्स एंड फिर हमने नाम दिया है ट्री। अब ट्री के बारे में तो आप नॉर्मली सुनते ही हैं, अब हमें आपको बताएंगे हर्ब्स और श्रब्स क्या होते हैं। जब आप ये समझ जाओगे कि किस टाइप के, किस हाइट के प्लांट को क्या कहते हैं, फिर हम पढ़ेंगे उनके स्ट्रक्चर के बारे में। स्ट्रक्चर मतलब जैसे ह्यूमन स्ट्रक्चर क्या होता है, हमारे हैंड्स हैं, हमारे लेग्स हैं, हम लेग्स से क्या करते हैं, चलते हैं, हैंड से क्या करते हैं, हमारी आईज से क्या करते हैं, ईयर्स से क्या करते हैं, ये सब ह्यूमन स्टडी थी। इसी तरीके से अब हमें इस चैप्टर में क्या पढ़ना है, हमें प्लांट की स्टडी पढ़ना है कि प्लांट के जो वेरियस पार्ट्स हैं उन्हें क्या कहते हैं और उनका कौन सा पार्ट क्या काम करता है, ये चीज़ हम देखेंगे। तो हम पढ़ेंगे स्टेम के बारे में और लीफ के बारे में, ठीक है। अब जैसे मैं आपसे कहूँ कि मेरे, हम स्टडी कर रहे हैं हमारे हैंड के बारे में। अब हैंड में क्या क्या है, आपका एल्बो है, ठीक है, आपकी फिंगर्स है, आपका पाम है, बहुत सारी चीजें एक हैंड के अंदर तो बहुत सारी चीजें होती हैं। उसी तरीके से अब ये जो लीफ है प्लांट की, उसमें भी बहुत सारी चीजें होती हैं उसके अंदर। आपने देखा होगा लीफ कैसी होती है, कुछ इस तरह से। मान लीजिए एक लीफ अगर मैं बनाऊं तो उसमें ऐसी वेन्स होती हैं कुछ, है ना, और एक ऐसा पोर्शन होता है। तो हम ये पढ़ेंगे कि पेडियोल क्या होता है एंड लामिना क्या होता है, ठीक है। ये हम लीफ की स्टडी करेंगे। फिर हम स्टडी करेंगे रूट की। तो अब रूट भी जो है ना हर प्लांट की अलग-अलग होती है। हाँ, अब आप देखो, आपने अगर कभी कैबेज देखा हो या कैरेट देखा हो, ठीक है, अगर कैरेट को आप डायरेक्टली इस तरह से पुल करते हो तो उसके रूट्स आपको कैसे दिखती है, पतली पतली से अलग तरीके से। कैरेट इटसेल्फ एक रूट है, ठीक। ऐसे ही अगर हम किसी और की बात की, जैसे कोरिएंडर लीव्स की बात करें, अगर आप उसको सीधे निकाल करके देखोगे सॉइल में से तो आप देखो कि उसकी लीव्स का, उसकी जो रूट्स हैं वो काफ़ी कैसी होती हैं, फैली हुई रहती हैं। तो अगर किसी बच्चे को अभी ये पता है कि रूट कौन सा पार्ट होता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो मैं बताऊंगी। तो हम रूट में भी अलग-अलग टाइप के रूट पढ़ेंगे क्योंकि हर प्लांट की अलग-अलग टाइप की रूट हो सकती है, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे टैप रूट के बारे में, लेटरल रूट्स के बारे में और फाइब्रस रूट्स क्या होती हैं इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ओके, एंड देन आपका फेवरेट जो आपको प्लांट में सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करता है ये फ्लावर्स, ठीक है, तो इन फ्लावर्स में पेटल्स क्या होती हैं और सेपल्स क्या होते हैं, ठीक है, सेपल्स क्या होती हैं, इनके बारे में हम आपको बताएंगे कि सेपल्स किसे कहते हैं और पेटल्स किसे कहते हैं, और भी हम फ्लावर के बारे में बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि जब आप ये, अ, पढ़ लेंगे कि प्लांट के कौन से पार्ट को क्या कहा जाता है और इनकी रूट्स किस किस टाइप की होती है, तो इसके अलावा आप जब सेवेंथ क्लास में जाएंगे या एट्थ नाइन्थ क्लास में जाएंगे तो इसी का आगे का पोर्शन आपको कंटिन्यू करना है, लेकिन वहां आपको कोई ये नहीं बताएगा कि भाई स्टेम क्या है, रूट क्या है। तो class 6th में अभी हम पूरे प्लांट के बारे में जान लेंगे, हर्ब्स क्या होती हैं, श्रब्स क्या होती हैं और प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स को हम क्या-क्या कहते हैं। क्लियर है? तो चलिए, तो आज ये जो video है ये एक इंट्रोडक्टरी video है जिसमें मैंने आपको बताया कि हमें क्या-क्या पढ़ना है। अब Next video पे हम चले उससे पहले एक छोटा सा एक्टिविटी आपको करनी पड़ेगी। Okay, so go outside and observe all the plants around you. अब बाहर जाइए, अब आप जैसे शहरों में भी रहते होंगे तो ऐसा तो नहीं है कि एक आध पेड़ भी नहीं है या एक आध ट्री या, अ, प्लांट नहीं है, बहुत सारे होते हैं आपका, आपके खुद के गार्डन में या फिर आसपास जो गार्डन हो आपके एरिया में, वहां जाइए, कॉलोनी के पास जाइए और आपको ऑब्जर्व करना है। क्या ऑब्जर्व करना है कि अलग-अलग तरीके के प्लांट्स को आपको देखना है। आप क्या देखोगे कि कुछ प्लांट्स, जैसे मैंने अभी कहा कि आप किसी फॉरेस्ट में जाते हो तो आपको अलग-अलग तरीके के प्लांट्स दिखते हैं, उसी तरीके से जब आप किसी गार्डन में जाते हो तो आपको अलग-अलग तरीके की चीजें दिखेंगी। So do you see that some plants are small, some very big, while some are just patches of green on the soil. Clear है? अब देखो आपको कुछ प्लांट्स कैसे दिखेंगे जैसे आप बाहर जाते हो, आपको कुछ छोटे प्लांट्स दिखते हैं, है ना, जो बिल्कुल आपके किचन के गार्डन में हो सकते हैं या आपके, आपके घर के गार्डन में जो होंगे वो छोटे-छोटे प्लांट्स होते हैं। कुछ प्लांट्स बड़े होंगे, कुछ ऐसे होते हैं कि जो आपको लगेगा कि आपके, अ, सॉइल के ऊपर से पैच है ग्रीन, जिसको आप ग्रास कहते हो, तो वो भी एक प्लांट की कैटेगरी में आएगा। So some have green leaves while some others have reddish ones. अब आप जब किसी गार्डन में जाते हो या फिर ऐसी जगह पर जाते हो जहां पर बहुत सारे प्लांट्स हैं तो आप क्या देखते हो? हम जनरली जब कोई ड्राइंग करते हैं, पहले एक बात याद दिलाऊं कि जब भी आप ड्राइंग करते हो तो आप क्या करते हो, आप लीव्स को कौन सा कलर देते हो? ग्रीन कलर देते हो या डार्क ग्रीन या फिर उसका कॉम्बिनेशन। पर जब हम नेचुरली देखते हैं, ये देखते हैं कि हमारे आसपास जो प्लांट है उनमें से कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनकी जो लीव्स है वो येलोइश होती है या रेडिश होती है या ब्लू भी होती है। तो मतलब जब आप जाओगे तो आपको ये सारी चीजें भी देखने को मिलेगी कि कुछ प्लांट्स के जो लीव्स हैं, जरूरी नहीं कि हर प्लांट की ग्रीन ही लीव्स हो, कुछ की रेड भी हो सकती हैं।
Okay, some have huge red flowers, some have tiny blue ones, while some have none. अब आप जैसे ही बाहर जाते हो तो आपको पहले एक फर्क तो ये दिखा, एक डिफरेंस तो ये दिखा कि इनकी लीव्स जो है सबकी पहली चीज तो शेप और साइज अलग-अलग होगा, ठीक है। सबका क्या-क्या अलग होता है, शेप भी अलग होता है लीव्स का और साइज भी अलग होता है, एंड साथ ही साथ ये जो आपका कलर है वो भी सबका डिफरेंट होता है, ठीक है। देन उसके बाद जब आप लीफ देख लेंगे सभी की, उसके बाद आपको क्या देखना है, उसके बाद आप देखोगे कि इनके जो फ्लावर्स हैं क्या है, इनके जो फ्लावर्स हैं वो भी अलग-अलग टाइप के हैं। किसी के फ्लावर तो एकदम बहुत बड़े-बड़े होते हैं और किसी-किसी के फ्लावर छोटे होते हैं, कुछ बंचेस में लगे हुए होते हैं, कुछ सिंगल सिंगल, और कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनमें बिल्कुल भी फ्लावर नहीं होते। आई बात समझ में? तो मतलब कि हमारे आसपास वैरायटी ऑफ प्लांट्स हैं जिनकी लीव्स अलग हो सकती है, जिनका हाइट अलग हो सकता है, जिनके लीव्स के कलर अलग हो सकते हैं, और इवन फ्लावर्स का भी जो शेप साइज है ये सब कुछ आपको अलग-अलग मिलेगा। तो मतलब कि इनमें कोई ना कोई कॉमन चीज होना चाहिए। तो वो कॉमन चीज क्या होती है, तो सबका लीफ होता है, सब में स्टेम होता है, सब में रूट्स होती है, ठीक, ये कुछ कॉमन पॉइंट्स हैं। और अगर किसी किसी में फ्लावर है तो उन फ्लावर भी कई सारे प्लांट्स में कॉमन होगा। तो हमको इन्हीं सब चीजों की स्टडी इस पूरे चैप्टर में करना है। So we do see a variety of plants existing all around us. तो हमारे आसपास जो भी फ्लावर्स हैं वो वैरायटी ऑफ प्लांट्स हैं, ये अब हम देख चुके हैं। भाई चैप्टर को पढ़ना है उससे पहले उसका कुछ सामान इकट्ठा कर लिया जाए, मतलब उसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन ले ली जाए, आसपास हम प्लांट्स को देख करके आ जाएं। तो जब आप चीज़ों को देखोगे ना उसके बाद समझोगे तो आपको टॉपिक और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। So near our homes, in the school ground, on the way to the school, in the parks and garden, isn't it? Means कि आप जब अपने घर के पास होते हो, स्कूल के पास होते हो, तो आपको हर जगह अलग-अलग प्लांट दिखेंगे। स्कूल्स में कुछ लंबे-लंबे पेड़ पौधे लगाए जाते हैं ताकि बच्चों को आसानी से छांव मिल सके, वो उसकी शेडो में बैठ करके खेल सके। गार्डन्स में आपको वैरायटी ऑफ फ्लावर्स के प्लांट्स भी दिखेंगे, लंबे-लंबे पेड़ भी दिखते हैं, प्लांट्स भी दिखते हैं, और आपको ऐसे प्लांट्स भी दिखते हैं जो कि सॉइल में लगे हुए होते हैं, मतलब ग्रासेस भी दिखती हैं। तो यहाँ पर क्योंकि हर तरीके के लोग आते हैं, कुछ, अ, ग्रास में घूमना चाहते हैं, कुछ प्यारे प्यारे से फ्लावर्स को देखना चाहते हैं, कुछ बड़े-बड़े प्लांट्स की शेडो में बैठना चाहते हैं, तो मतलब कि हर जगह आपको वैरायटी ऑफ प्लांट्स दिखेंगे। ऐसे ही आप अगर देखोगे कि आपके घर में, तो जनरली हमारे घर में क्या होता है, हम या तो कुछ डेकोरेटिव प्लांट्स लगाते हैं, डेकोरेटिव प्लांट्स मतलब जिनको थोड़ी कम सनलाइट भी मिले तो भी वो काम चला लें। और किचन गार्डन होता है हमारे घर में, तो किचन गार्डन के प्लांट्स कैसे होते हैं, बहुत हाइट में कम होते हैं, उनमें फ्रूट भी होता है, मतलब आपकी वेजिटेबल्स भी होती हैं और फ्लावर्स भी होता है, ठीक है। So let us get to know the different parts of any plant. This will help us to understand the difference between plants of different kinds. अब आपको क्या करना है, हम चैप्टर नंबर 7 के नेक्स्ट टॉपिक को हमारे नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे, लेकिन ये नेक्स्ट वीडियो देखने से पहले आप सबसे पहले जरूर उठे अपनी सीट से और बाहर जाइए और गार्डन में घूम करके आइए। अभी तक आप गार्डन में जाते थे सिर्फ खेलने के लिए, लेकिन अब आपको क्या करना है, वहां जाकर के आसपास के सभी प्लांट्स को बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करके आना है। हर तरीके के प्लांट को, चाहे वो आपके बिल्कुल देखने में बहुत छोटा सा ही क्यों ना हो। कई बार होता है ना कि हम किसी ऐसी जगह पर जाते हैं जहां पर बहुत सारे बड़े-बड़े पेड़ पौधे हैं, लेकिन एक छोटा सा फ्लावर, एक छोटे से इतने से फ्लावर में, मेरी फिंगर के साइज के, आ, फॉर्म में भी एक प्लांट होता है और इतना बड़े प्लांट में भी छोटे-छोटे से फ्लावर्स लगे होते हैं। तो सबको देख करके आओ और ये देखना है आपको कि क्या सभी में स्टेम है, ठीक है, स्टेम मतलब उनका ये वाला पोर्शन, और क्या सभी में लीव्स हैं, और दूसरी चीज क्या देखनी है कि क्या सभी के अंदर फ्लावर्स हैं। और बहुत अच्छी बात, अगर आपको उनके नाम पता है तो आप उनके नाम भी नोट डाउन करो, ताकि जब हम हमारा नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करें, दैट इज हर्ब्स, श्रब्स क्या होती है, ट्रीज क्या होते हैं, इनके बारे में जब हम डिस्कस करेंगे तो आपके दिमाग में, ठीक है, आप सारी की सारी, आपके माइंड में वो सारी की सारी इमेजेस घूमेंगी और आपको एक एक पॉइंट के बारे में, एक एक पार्ट के बारे में और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। क्लियर? अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे हर्ब्स क्या होती हैं, श्रब्स क्या होते हैं और ट्रीज क्या होते हैं। क्योंकि अभी हमने क्या देखा, अभी जब जैसे ही आप गार्डन में गए थे या आपने किचन गार्डन में देखा तो अलग-अलग टाइप के प्लांट्स दिख रहे हैं आपको, ट्रीज दिख रही हैं। तो इनको हाइट के अकॉर्डिंग किसको हर्ब्स कहा जाता है, किसको श्रब्स कहते हैं, इनके बारे में अब हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप जुड़े रहिए Magnet Brains से। और अगर आप हमारे कुछ प्रीवियस चैप्टर्स, प्रीवियस वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं W W dot magnet brains dot com पर जाकर के। आपको क्या करना है, सीबीएसई इंग्लिश मीडियम को चूज करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको नीचे क्लासेस दिखेंगी। आप क्लास 6 से हैं तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते साथ ही एक विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें कि आपको सभी सब्जेक्ट्स के फोल्डर्स दिख रहे हैं। इसमें आपको चूज करना है साइंस बाय सुरभि तिवारी। इस पर वॉच नाउ करिए। वॉच नाउ पर क्लिक करते साथ ही नीचे सारे चैप्टर्स के वीडियोस दिख जाएंगे। जो भी वीडियो देखना है उसे क्लिक करो। क्लिक करते साथ वीडियो ओपन हो जाएगा। टॉपिक को अच्छी तरीके से समझने के लिए ये ज़रूरी होता है कि हम स्टार्टिंग से एंड तक वीडियो को ज़रूर देखें। जब आप पूरा वीडियो देख लें, आपको पसंद आए तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट इज कि कुछ स्टूडेंट्स हो सकता है कि यहाँ पर हिंदी मीडियम से हो, तो अब Magnet Brains लेकर के आया है Magnet Brains हिंदी। तो अगर आप सारे सब्जेक्ट्स हिंदी में पढ़ना चाहते हैं, इनके टॉपिक्स हिंदी में समझना चाहते हैं, तो आप Magnet Brains हिंदी को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। सो अगर आपको Magnet Brains से रिलेटेड सभी चीज़ें पसंद आ रही है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए अपनी सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और उनके साथ जो कि किसी और क्लास में है, क्योंकि हमारे पास है 100% free classes from kindergarten to class 12th। Channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि जितनी भी रिसेंट अपडेट है related to your subject, related to your chapters, वो जल्द से जल्द आप तक पहुंच जाए। हम मिलते हैं Next Video में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.